hello everyone आज हम लोग बात करेंगे important fiber crop cotton के भारे में cotton ये important fiber crop of India आजसी के बारे में हम देखते है वितल बने ये starting point dwa everyone किस तरहे में चैढे हम स्की siri करिया ते terribly taxonomically तो वैस सब से पहले जो हम बात करेंगे कि इसकी जो archelogical evidence मिलते है की काॉटन का जो हिस्टरी है कबसे इसके बारे में लोग जानते हैं तो more than four thousand years इसके बारे में evidence मिले इसके एक अग्री कल्चर कल्टिविशन गडेंश मिलें वो 3000 साल पराने हैं और सबसे important है कि four cultivated species इसकी है आज के टाइम में फोर जिसमें से दो स्पीची जो है वो डिप्लाइड है और दो बच्ची स्पीची कहते हैं टेटर अप्राइट इस डिफाइन आंदी बैसे तब नमबर आप क्रोमों सुम्स द्यार प्रेजेंट इंदी प्लांट अच्छा डोमेस्टिकेशन के बा और टेक्नोलोजिकल एडवेंस्ट्री के साथ इसकी जो कल्टिविशन था और इसकी जो प्रॉसेश्चिंग थी जिरिंग बोलते हैं इस्पिनिंग इसे धागा बनाने की उसमें बहुत बड़ा मिला रिवोलुशन हुआ और इट इसे मेजर पार्ट अब डिवर्ड को रमी ठीक है क्यों कार्ट बन गया अब उसके बाद अब इसकी न्यू वाराइटी जाएं जब ट्रांजनिक कार्टन इस तरीके से तो कार्ट इंडेस्ट्री कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादे ग्लोबल लेवेल पर इसका एक सिग्रिफिकेंस हो गया तो आप देख सकते हैं कि इस जानते जो करी जाती है इंडिया आइस बेलाइज अधर कंट्री आप दिखलो बाटनीकल नेम की बात करें तुसक्त बाटनीकल नेम हमें एक सिंगल नहीं कहते हैं क्योंकि इसकी चार इसपीसीज होती तो जीनिस जो हता है इसका बोग गॉसिपियों होता है और गॉसिपिय क्योंकि चार इसपीसीज आप नीचे डिसक्राइब करेंगे फैमिली जिसे हम माल बेसी बोलते हैं या फिर मैलो फैमली आप इंट्रोड़क्शन कुछ सिग्निफिकेंट बेरी मच सिग्निफिकेंट पॉइंट हो इंट्रोड़क्शन में इंक्लूट कि बहुत ही अगरिकल्चर क्मुपॉटेटी मतलब फूड में प्रोवाइड नहीं करती फिर भी सबसे जादे इंपॉर्टेंट जो नान अगरिकल्चर फिल्ड नान फूड एगरिकल्चर से आ रहे हैं तो सबसे पर इंडेस्टिमे उज़ुए थे वह हैं कॉटन के फाइबर और अभी है उसमें सबस्जद इंपोर्टन का ने और का रॉड़क्षन इतना जाद है कि जितनी बचे दूसरी फ़ायवर क्राप सबका टोटल प्रोड़क्षन और का प्रोड़क्षन एक साइड में तब भी का टोड़क्षन ग्लोबर लेवल पे सबस्जदे हो रहा है अधर फाइब क प्रोड़क्षन के बारे में तो कहा कहा से का मतलब है किन किन लोगों इसके बारे मताया जो यहां पर बहुत सारे ट्रेवलर आयए इंडिया में और जो हमारे और कि यह वाद पता चलिए तो देखते हैं आई इंडस बैली सिविलाइशन जो हुई इंडिया में मोहंज जो बोलते हैं उसने सबसे पहले तीन हजा साल पुराने विडेंस में ले की काटन का लोग प्रयोक करते थे यह सब बात इसलिए कि सबसे जब ओल्ड इविडेंस आई वी सी से प्रोवाइड होते उसके बाद जो हता है रिगवेट आपको पता है कि हिंदू स्क्रिप्चिर का स सबस्क्राइद करें कि को नोनल Tá Olive Land अब कोलमबस इन के उन्य यूरूपी कंट्रिय और इंडिया में यह के कि ना ba करीब और इनहोंने भी बताया कि जो कोरम अगेशंट वाला जो एरिया है जो शमोझ से लगा बहां पर बहुत ही नोस्ट जो हुट Dalini आज यहां पर लोग मतलब कल्टिवेट करते थे और इंसे कपड़ा बगारा बनाते थे मार्कुलो ने अपनी बुक में अपनी लिट्रेचर अपने स्क्रिप्ट में लिखा है इसके बारे में उसके बाद हम बात करें तो जो ढाका के मुसलिम है जो बंगलादेश है पले इंडिया कि उन्होंने भी बताया है कि नेटिव इंडियन जो थे बहुत ही मतलब कलर फुल कोटन फाइवर्स की बगरा करते थे इसके बाद कुछ साइट से बहुत साइट से जैसे पेरोबियन साइटेक है होगा परेटा एंड एक अरिजोना में है प्योल ब्लो इन जगों से भी इस पूरा पार्ट होता जैसे कॉटन मिलती है उसके वहां से मिले हैं इसके बाद कुछ इंपॉर्ट बात है कि जो एजिप्ट और चाइना में इंडिया के थुरू मतलब कॉटन से कल्टिवेशन की बाराइटी वहां पर इंट्रोडूस करी गए और अरब ट्रेडर्स थे उन् बात करें इंडियन डर्विंड ने अंडे टेक्टैल इंडिस्ट्री अपना एक कॉटन कार्पूर्शन आफ इंडिया मतलब किया जो कि बेलापूर महाराष्ट में लोकेटिद है आप इसे ध्यान रखें कोशन आते हैं से सीसी आई बोलते हैं से इसका एक पब्लिकेशन है अब इसके बाद हम करते हैं प्रोड़क्शन की बात तो जो भी दुनिया में कंटरी है उसमें सबसे इंपॉर्टन जो आपका है वो चाइना युए से और इंडिया पाकिस्तान उज्विकिस्तान टर्की ब्राजील तुर्किमें और गिरीक आस्टेलिया वगएरा हैं अब आपना इंडिया की बात करते हैं तो चुकि कार्टन जो है वह आपका ट्रॉपिकल सब्ट्रॉपिकल एंट बार्म टंप्रेट एरिया बहुत बढ़ा एक मतलब रिया बताए कि इसी तरह की क्लाइमेटिक कंडिशन पुरी दुनिया पाई आती है लगबग सभी जगा ग्रो पर आते हैं और जो एरिया कवर करते हैं और कार्टन प्रोड़क्शन पूर नंबर एक पे तीक है अब इंडिया में कौन कौन से सबसे आगे तो सबसे महारास्त है गुजरात और तो यह चेंज होता रहता है क्योंकि महारास्त जो गुजरात दोनों ही कमप्टीटर है बहु जो भी हो सकता है जो चार इंडिया में किस लेबल कर याती कौन कौन से जादे कर जाता है गौसिपियम फुरी दुनिया में या फिर इंडिया इंक्लूडिंग सब्सक्राइब सब्सक्राइब इंडिया में बिल्कूल नेगलाइज में कुछ हेक्टियर में ना के वराबर ठीक है तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आपके लिए फिर सुटम जो पचास परसेंट टोल जो कॉटन आता है वो इससे आता है इंक्लूडिंग इंडिया ग्लोबल लेविल पर इस पीसे सब चाहिए की जाती है अब हम बात करें इसकी पोजिशन के बारे में कितने सबसे पहले आपने तुना होगा हुए उन्हों नाइटी फोटी सेवें ने बताया था कि इसकी 20 स्पीसी डिकनाइज करी दी कॉटन की आंधी बैसे आप साइट लोजिकल जेनेटिकल ज इस बिलेट अर्केलोजी का लिए अर्ट ने का कि जो जितनी स्पीसें यह हमने आट सेक्शन में डिवाइट कर दिया कितने सेक्शन में आट सेक्शन में और कहा कि अल्ली टू जो है वहां चलिया अफ्रीका में अधर देंजुब इंडिया को फोटके बहां पाई आती और मतलब पेरेनियल इन नेचर और इस पिसले जो ड्राट इंडियूरिंग स्रप्स एंड ग्रोइंग अंदी डिजर्ट ड्रेवर बेट्स एंड रॉकी हिंसराइड इरिया में ग्रो कर जाती है इसका फिलिप्स ने अपना स्टेट्मेंट दिया फिलिप्स ने का कि जो सेक्श सेक्शन के नाम देया है अगया का-श्रक नमगर मैंत जैया あुप इन सेक्शन नायँ आय इनी सेक्शन इंडर तक वह नहीं है ऑल नगी च्रॉकल कर्शा देसे नोगआन में जी ब матर्समाल नहीं घॉन मतलब से बनता बहु नहीं थिए अब उसके दो बच्चे हुए जो आपके हमाट की जिकर करेंगे यहां पर क्योंकि एक जो है नियू एडिट है तो उसमें क्रोम सब्सक्राइब नंबर डबल था और उनमें जो इस पेसली जो सेक्शन ते वह बेसिया थे और इन तो बूक्या पताते हैं कि जो डिप्लाइड कॉटन है वो न्यू बैड में कैसे पहुंची का कि प्रिस्टोरिक टाइम्स पे जब आपका साउथ अमरीका और जो थे अंटाइट गए थे थी साथ और नार्थ में इस तरीके पहुंची कि जो बहरिंग स्ट्रेट होता इस्टे ठीक है तो इन्होंने कहा कि जो टिप्लाइड जो ओलवर्ड कॉटन थी उनकी जो पैरेंट से न्यूवर्ड में इस तरीके प्रिस्टोरिक टाइम में ही मतलब उनकी इंटरी वहां पे हो गई थी और इसका अनुन रीजन के बताय था कि वह साउथ अमरीका में इस तरीके प इसके बाद हचेंसन और स्टिफेंस ने अपनी एक बात बताई थी उन्होंने काया कि कि ओलवर्ड डिप्लाइड कॉटन है वो न्यूवर्ड में कैसे पहुंची है पैसे पी कोस्टिन के थू मैंन के हिल्प से पहुंची है और वो कप पहुंची किन दूनों पहुंची है ते हें यहींसी कि इनकाल पहुंला आट गालीजम इस साओट अमरीका में इनका श्यूफाटक जो थी और घेप्ट हैंसे इसके हैं से और एक सी श्रीघ्रम सीकने घे इर गयांध शबा लीनों में वमताय से फिरह कॉश्कीन चेय। इन्हों थोरी अपनी दिए कि प्री कोलंबिय में जब कोलंबस आया था उससे पहले की बात करते हैं कि उस्ते हुमन बिंग के तुरू जो ट्रांसपर या जो मूब्मेंट हुई है को नहीं हुए फिर कहा कि 18 सेंचुरी में जो इंडिया में गुलाम बंस से बोलते हैं उनके जो न्यूबर्ण सब रिटन हुए थे तो वह अपने साथ यह टेट्राप्लाइट कॉर्टन लाए थे उन्हों ने इंट्रोडीस की थी बेस्ट अफ्रीका में और जब उन्हों देखा कि यह हमसे बहतर है तो उन्होंने बहां कि जो इंडिजने डिपलाइट कॉर्टन थी उसे रिप्लिज करकि वह टेट्राप्लाइट कॉर्टन पर मदब डिपेंड होगा उसे कल्टिवेट करने लगी अब टोटल की बात करें तो जितनी बाइल्ड स्पीचिज है कॉर्टन की वह सब कैसी है डिपलाइट बट एक स्पीचिज है गॉसिपियों टोमेंटोसम यह डिपलाइट नहीं सबसे इंपॉर्टन बात दो जो हम कल्टिवेट करते हैं वह टेट्रापलाइट से और जो बा में एक स्पीचिज गॉसिपियों टोमेंटोसम जो है वो डिपलाइट नहीं है अब हम बात कर लेते हैं कॉल्इन फाइबर की का तक आंप की बात करें तो कटन फाइबर जो पीडर्म में एक बात को पाई जो पोर एने वाले एस पीडर्मल प्रोलंगेशन सोते हैं और सब स बात इंप्रोटन आती है कोशन आते हैं दूसरा कैसे होलो है खुकले हैं और यह अपने जो वेट होता है उससे लगवाद 24-27 टाइम बाटर को एब्सॉर्ब कर लेते हैं बहुत इंप्रेंट दूसरा इंपॉर्टन की बहुत स्ट्रांग होते हैं और बहुत इसली डाइक को कउइन्ट करने की इनके atrau होती है और किसी जिसे बाहरी बिएर विए अगेंस्ट उपने को रिजेस्ट करते हैं और कि actually काउंट कर जा जाता हे एकdockर वहiferns फांट को खॉफित हौंट करा जाताgо सब्सक्राइब करते हैं कि जो 25 डेज़ बूल डबलम में के दौरान तो कार्टन फाइबर के लेंट के बाद इनकी अब लेंट नहीं बढ़ती है बलकि अपनी थिक्नित में इंक्रिमेंट करना शुरू कर देते हैं सब्सक्राइब करते हैं अब हम बात करते हैं जो बनलब दोनों के बीच में जो गया बिसे लिए वह बहुत है और उसके अंदर डिपोजिशन होता है किसका सेलुलोस का कि अप जो मौस थिक निग होती है वह सब्सक्राइब होती है नाइट अदि अभज़िव होदी मेदी फामाप कि कोई डिप्स नहीं होती किसी साइट करनbies अपकर से बना है पर यह सबना है सब्सक्राइब , बास्धी पर अपको मिल स questi सब्सक्राइब दिए। नीके सब्सक् प्रेंट होते होते हैं एस फिर वाले ओर आपीतिवलिफिएlares अपhou करने नंबर होती है यो फिरल वारीं यह रोती है तक फीरेंट बिफिरेंट बाराइटें में डिफेंट नंबर तक होती है और जो वारी सने डिपेंड अपाउंड दी अगार्टिन टूदी कौंस या बाराइटी कल्टिवेट कर रहे हर बाराइटी में इनका नंबर डिफेंट होता है इस रेंज बंटू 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 फिटी टू थ्री हंड़े तक होता है अब इसके बात करते हैं होने की बज़े से ही इनकी इंपॉर्टेंस बनती है कि इसमें उसकी ज्यादर कंसेंडेशन तो सब ज्यादर कंसेंडेशन से लिलोज की है 94% प्रोटीन होता है 1.5 अब प्यक्टिन देखिए से लोज पेक्टिन बैक्स को देखने यह तीन चीजें होती है इसमें ठीक है सु प्यक्टिन बैक्स क्यूटिन इनके फाइबर में होते बागी सुगर और आपका प्रोटीन भी होती है अब किस टाइब के फाइबर होते हैं उन पर देख लिए तेन टाइप के फाइबर डिफाइन करें अन्दी बैसे अब देर लेंथ और सबसे पहलें लांग इस्टेपल सबस्काइब करें यह साथबसें यह सिक्सटाइब करने सबस्क्राइब करते हैं एंडिया इसकी तीन इसकी थीचिज सीरें न काटन और अमरीकल इजप्षण कॉर्टन करमा जिसमपीवा बोलते हैं ठीक है इन से मिलते हैं लॉव इंडिया में ये कुछ रिख्रफर गोड़्य लेग्ज प्रफिल उनल भॉट नामिनल लेंडरिया पे ग्रोडे इंडिया मलगी कहते नहीं ग्रोड गर्याथी है ठीक है आ जन्र्नलव में यह सकते हैं तो सबस्क्र तो इनके बारे में देखें इनकी फाइन एक्स टेक्चर गुड लश्चर हाइए क्वालिटी क्योंकि लंबे तो हाइग वहीं जोगी कामन चुकि लिस्ट कामन जनली बहुत इक स्पेसिक अंटर में ग्रोग कर जाते हैं और डिफिकल्ट टू कल्टिवेट इस काट्रों करना इसके संबाट को अधर होते हैं अब दूसरा आता है जो सबसे स्टेंडर्स होता है यह फिर में इंटर्मीडियर साइज के यह वाले इनका इंटाइब फाइब से टू इंच मतलब बन पॉइंट फाइब सेंटीमेटर करीब या फिर मिलीमेटर में 30 तू 33 मिलीमेटर अब ज इसके संबाट को अधर होते हैं और इंडिया में तो इंडिया में प्राइस कैसे होंगे लो प्राइस होंगे बहुत बाता है प्राइस लो होंगे सब ज्यादे ग्रो करें आपकी हिर्सूटम सेकिन पोजिशन पर यह लगवर 29 परसेंट और यह 21 परसेंट इंडिया में तो जो इस्टेवल फाइबर से सब्सक्राइब करते हैं उनका जेग्राफिकल डिस्ट्रिपूशन की बात करते हैं देखिए इन्हें हमने दो तरीके डिबाइन किया है दो ही दुनिया में पार्ट है और एक न्यूवर्ड तो अम्रीका वाला कॉटन क्या क्लाइग आपको सिंपल पता होगा अमरीका सब्सक्राइब करते हैं तो यह तो आपके हिर्सूटम हो गई और एक होगा बार्विदेंस दूसरा हो गया आपका गौसीपियम रेन मौनटी और एक हो गया गौसीपियम थुर्वेरी ध्यान रखना है यह बहुत अब नाम पहली बार आएं यह आपने नाम सुने होंगे ठीक है चार इसपीसी जो होती है आपकी न्यूवर्ड कॉर्टन या अमरीकन कॉर्टन कहलाती है और इनका जो फार्म इसकी जो होती है ट्रेक्शोनामी जेटिक नंबर वहता है आपका डिपलाइड होता है और यह सेक्टन स्पिस्पिस्या को भी लॉंग करते हैं इसमें कितनी इस पीसिजाती है इसमें आपकी दो इस पीसिजाती है हर वेसीयम और अर्वर्ण देखिए सबसें जो कैसे हैं डिपलॉयट सें और इनकी जो इंपॉर्टेंस है बो क्या है लेस बैल्यूबल टूदी हुमन बिंग्स क्योंकि सबस्दाइज गरे जाते हैं क्योंकि उनका इंपॉर्टेंस असलिमिले हुमन बिंग के लिए ज़ाद हैं जो आपका यूएस से में करी आती है औ क्योंकि यह कम एरिया में ग्रोव कर जाती है और इस माइट है भी एक्षन द्यूरिंग्ड कोर्स अप्टाइम के साथ यह कहीं ना कहीं खतम हो जाएंगे एक टाइम के बाद अब बद करते हैं क्टिवेटिटीडी इस पीसिसजें के सब्सक्राइब करने वाली सबसे कम ग्रोव करने वाली स्पीसिज आपकी आती है न्यूवर्ड कोटन अम्रीकन कोलते हैं और जो आपकी सेकिंड दो स्पीसिज इंडिया में जो ग्रों कर जाती है आपके यह उल्ड वर्ड कॉर्टन स्पीसिज अब बात करते हैं जो कल्टिवेटीड इस पीचिज उनकी क्वालिटी के बारे में उनका किस कंटी में सबस्यादर प्रोडॉक्शन होता है उन्हें कामन इमनें बहुत तरी कॉर्टन वोलते हैं चैनीज कॉर्टन वोलते हैं और सी लोगते हैं तो आपने देखा यह सिंक और ने क्योंकि कम गरू करती है अच्छा सबसे बाद प्रोडूसर्स है तो जार से वादे यू ऐसे तो नहीं होगा कही नहीं अमरीका में जो तो होई की न और तीन मीटर या तीन से कुछ थोड़ा ज्यादे होता है विटेविल ब्रांच इस बिलकुल नहीं होती है लिए सेवल लोप बैक्टियों स्मोर अब लेस ट्रेंगुलर और जो इसके सबसे कर जो इंडेस्टिकल पॉइंट होता है बोल वो जनरली थी सेल्ड होते हैं और होते हैं और एक फ्रूट में लगबग इसके सेवेंटीन सीट्स होते हैं पर लोक्यूल्स ठीक आप इसको पर लॉंग होने के बाद भी वो उनमें लेस्ट नहीं है इसलिए तो यह कम बैल्यूशन तक होती है देखना बाट स्ट्रॉंग होते हैं पेरी सॉल्ट अब आता है सब दूसरा गॉस्पियों और इसमें भी कैसी होती है यह भी कैसी है डिप्लाइड है क्रोमसम का नंबर कितना है थार्टीन है और कहां गरो कर जाती है आपकी इजन ओल्ड वर्ड कार्टन मतलब इंड अगी ट्रॉपिकल अफ्रीका और मिडिल इस्ट एंडा ग्रोन चाइना इंडोनेशिया नौर्थ बेस्टन इंडिया पाकिस्तान में गुरू कर जाती है बाटनी की बात करें इसका प्लान की जो हाइड होती हो बन से बन पॉइंट त्री मीटर करीव होती है लीप्स थी जो होता है तो थ्री सेल्ड होता है राउंट बीग्द स्मूथ सर्पेस होती है इसकी तो जहां से बात समय सकते हैं कि लेस्ट क्वालिटी का होगा रेडली विद प्रॉमिन पिट्स ग्लेंस जो ती कुछ यूरिन नंबर्स एंड इंड इंकांस फिम बहुत इंसिक्निफिक क्या बोलते है लिंट और समाल साइड वालो क्या बोलते लिंटर ठीक है लांग इस्टेपल की कितनी होती है फाइवर की बुर नाइन पॉइंट फाइब टू नाइन टी मिलिमीटर और ग्रेन कलर अब इसके बाद आता तीसरी वराइटी देखिए एदम टेट्रापलाइट पर आगाया है हम लोग लोग अगासिप यंवार बिटें जो की वैसे में ग्रोग जाती है इंडिया में बिल्कुल ने इंगलेज्व बहुत कम अनली फ्यू थाजन हेक्टिर में ग्रोग कर जाती है और सौथ अमरीका ठीक है और इसके बार में स्पेसिक वालिटी क्या जो इसके क्वालिटी यह कि इसके जो सब्सक्राइब बहुत कर जाते हैं इसके बाद इसके बार इंडी और यह है रखना यह दो घ्द में तांगुस और पीमा अमरीकन इंदाल बार्याइटी भी बोलते हैं अब इसकी कुछ सिंग्निफिकेंस की बात कर लेते हैं जो आपका सी सबसे क्वालिटी की कॉटन होती है और जो ने आइडिया बता है फ्लोरीडा फिजी इन कंट्री में ग्रोग कर जाती है और जो इससे इस पर नियार मनता वह बाइडली यूजिन मनुफेक्श्रिंग आफ लाग कैंब्रिक एंड फाइन होजरी बनाने में काम आता है इसके बा आल सो लिम्टेट एक्टिंट टुदी टर्किस्तान नियू मैक्स को एरिजोना कैलिफोर्निया में उसे में ग्रोग करते हैं फाइबर में इंप्लाइड फार मनुफेक्श्रिंग दी गूट्स बेर गुड़ स्ट्रेंथ इस्टेंथ की बात करें नीडियो होती है जैसे चाहिए तांगुस और पीमा तांगुस की क्वालिटि पहले बात करेंगे पहले उनी की बात कर लाइन काफी टाल होते हैं नेचर अनौल स्रप और रीच इंटू हाइट थ्री मीटर्स इन हाइड बिरिंग तू-2-3 एस्ट्रॉंग एसेंडिंग विजिटेबल बोग्ड़ सब्सक्राइब और कोलरा ब्राइट एरो इन कलर एंड रेट टू पर्पल इस पॉर्ट नियर दी बेस जैन की क्वालिटी पैजान सकते हैं और बूल्स जो तुन वह उसली लार्ज 3.5 तु 6 सेंटीमेटर लांग होते हैं डार्क ग्रीन प्रॉमिनेंटली पिटिट विद पिल स्ट्रिंट कर सकते हैं कि यह वाली भावाई सील एंड और यह अध्यां दिया थेहां रहिए द्दक हैं कौंण कॉलिटी टेक्ट्च्चर लेंथ प्रिवन जापका में वह नोने चुछ निकींट युट ङसी प्रॉमिने कर दोभी होतें और पहुत बहुत जादीं शिल्की फोर्टिफोर मिलीमेटर लेंद और रिलेटेबली इन्फिरियर कॉलिटी के फाइब शुक्त अब इसके बाद फॉर्ट बन लास्ट बन की बात करते हैं तो गासी पीपन जो कि सबसे जब गरो करने वाली कॉर्टन की बाराइटी सपीची जह और इसे हम अप्लेंड कॉर्टन और इस निलिमीटर जोक्ता है इसके इस इस बात द gir और ऊप्लेंड रहने के बश्च बिकम और थे और सब्सी करते हैं कि मिलीमेटर कि हो होते हैं इंचनल प्लाइट इसमाल सरफ होता है ट्रीज भी हो सकता है और फ्यू बेज़िटेविट ब्रांचे फ्यू बेज़िटेविटेविट इंग फ्लावर नहीं आते हैं लिप्स लाट्स कॉर्डेज मुल्ड हर्ट के लाई हैरी एंद थ्री तो फाइब लोगो थी फ् कवर्ड विद वाइट कि मतलब कोटिंग चोती फ्यूजी कोटिंग तो इस तरीके ताम में देखा पूरे कॉर्टन की वराइटी उनकी इस्ट्री और उनसे प्राप्थ होने वाले फाइबर की क्वालिटी के बारे में और सबसे इंपॉर्टेंट की जो निवर्ड काटन औ कर दो कर दो की वालें क्वारां के बारे में बात करा ओए और जो आज हम ग्रो कर रहें वह आप कि टेट्राप्वार्यड सबसे जादा का वॉन सी क्या है उसकी क्या थैस्टार्च्वेस ही वह जहायाई ह। उन बाराइटी में सबसे ज़्यादा जो इंप्वार्टन होती है तो गाइट थैंक्फुल फार बाचिंग इस व्यूट्यू और आई होप कि आप लोगों इस वेस्ता में लेक्चर को एंजॉय किया होगा और कोई प्रॉब्लम हो तो प्रीस कमेंट बाक्स में लिखें और द